क्रीम बनाना सिखाऊंगी यह क्रीम गेंदे के फूल से बनी है और यह बहुत ही जादा असरतार है आपकी स्किन को लाइटन वाइटन और ब्राइटन बनाने के लिए इस क्रीम के अंदर मैंने 100% नाचुरल इंड्रीरियन्स यूज किये हैं जो कि आपकी चेहरे पर से जाईय जुर्रियां या किसी भी तरह की दागधब्बे या निशाने उनको रिमूव करने में भी एक्रीम मदद करेगी और आपकी स्किन को स्पाटलेस, क्लेयर, फैर, ग्लोइंग और रेडियन्ट बनाएगी तो इस क्रीम को बनाने के लिए सबसे पहले आपको चाहिए गेंदे क फूल लिए हैं और आपको इन दो गिंदों के फूलों को अच्छे से तोड़ना है यानि कि उनकी कलियों को तोड़ना है फिर हमें चाहिए रोज वाटर यानि कि गुलाब जल और अब मैं इसके अंदर दो चमच गुलाब जल डालूंगी और अब इन दोनों चीज को हमें अच्छे से पीस लेना है ताकि एक स्मूथ पेस्ट बन जाए और इन दोनों को अच्छे से पीस्टने के बाद ये पेस्ट कुछ इस तरह दिखेगा अब हमें इस पेस्ट को चाहनना है ताकि हमार पास एक फाइन पेस्ट मिले और इसको अच्छी से चानने के बाद आपका ये स्मूथ मिक्स्चर रेडी है और वो कुछ इस तरह दिखेगा तो चलिए अब ये क्रीम बनाना शुरू करते हैं और इस क्रीम को बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए वाइटमिनी ओयल और यहाँ पर मैं इस पेस्ट के अंदर एक चमच वाइटमिनी ओयल डाल रही हूँ और अगर आपके पास ये ओयल नहीं है तो आप वाइटमिनी की कैप्सियूल्स भी यूज़ कर सकते हैं उसके बाद मैं चाहिए ओलिव ओयल और अब इसके अंदर मैं आदा चमच ओलिव ओल डाल रही हूँ ओलिव ओल डालने के बाद अब हमें तीनों इंग्रीडियन्स को अच्छे से मिक्स करना है ताकि ये दोनों ओल इस पेस्ट के अंदर अच्छे से मिक्स हो जाए अब लास्ट में हमें इसके अंदर अलोवेरा जेल डालना है और यहाँ पर मैं रेडिमेट अलोवेरा जेल यूज कर रही हूँ बट आप नाच्रल अलोवेरा जेल भी यूज कर सकते हैं और इसके अंदर आप 2-3 चमच एलोवरे जल डालिए और इनको बहुत ही अच्छे से मिक्स करिए और इस पेस्ट को आपको तब तक मिक्स करना है जब तक एक फ्लफी और क्रीमी कंसिस्टेंसी नहीं मिल जाती है आपको और अच्छे से सब कुछ मिक्स करने के बाद आपकी एक क्रीम रेडी है और वो कुछ इस तरह दिखेगी ये क्रीम आपको गोरा होने में और आपकी स्किन को लाइटन और वाइटन करने में बहुत ज़्यादा मदद करेगी इस क्रीम की कंसिस्टेंसी मीडियम होनी चाहिए नहीं जादा पतली और नहीं जादा थिक जैसे कि मैं आपको वीडियो में दिखा रही हूँ और ये क्रीम बहुत ज़्यादा स्मूथ, फ्लफी और क्रीमी होनी चाहिए तो चलिए अब देखते हैं कि इस क्रीम को कैसे स्टोर किया जाए बेस्ट रिजल्स पाने के लिए तो इस क्रीम को स्टोर करना बहुत ही असान है, आप इसको किसी भी एटाइट कंटेनर में स्टोर कर सकते हैं और आप इस क्रीम को 10-15 दिन तक फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं तो चलिए अब मैं आपको बताती हूँ कि इस cream को कैसी use किया जाए best results पाने के लिए तो इस cream को इस्तमाल करना भी बहुत ही असान है आपको सिर्फ इसको थोड़ा सा अपने skin पर लगाना है और आप इस cream को अपनी face पर या अपनी full body पर use कर सकते हैं और अच्छे से लगा कर इसको 10 से 15 सेकंड के लिए अपनी skin पर मसाज कीजिए और इसको ऐसे ही रात पर के लिए छोड़ दीजिए और अगर आप इस cream से best results पाना चाहते हैं तो आपको ये cream दिन में दो बार इस्तमाल करनी होगी एक सुबा और एक रात को सोने से पहले तो आज के लिए बस इतना ही और अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो इसे like और share करना ना भूले और आप मेरे चानल को subscribe भी कर सकते हैं आसी बहुत सारी easy और effective home remedies देखने के लिए और subscribe करने के बाद आप उस bell icon को दुबाना न भूले मेरे वीडियो की regular और future updates पाने के लिए